आज मैं मिलाने वाला हूं आप लोगों को एक ऐसी टीम से जो कि बहुत ज्यादा खतरनाक है, जो खूबसूरत भी है, अक्लमंद भी है, चालसाज भी है, हैकर भी है और उनका दिमाग भी बहुत ज्यादा दौड़ता है। ये सारे के सारे चोर हैं और इनका दिमाग एक कदम आगे चलता है सबसे। तो भाई इस टीम की सबसे खूबसूरत महिला से मिलाना चाहता हूं जिसका नाम है लिली। इसके बाद आते हैं हमारे बुजुर्ग आदमी जिनका नाम है विल्सन, और फिर आता है हमारा हैकर बॉय जिसका नाम है लूकस, और हमारे सीनियर कैप्टन जिनका नाम है मिगेल। और ये टीम निकली है सबसे बड़ा खजाना चुराने के लिए जो कि आज तक किसी ने देखा ही नहीं है। और ये परफेक्ट Bandidos टीम है और इस वेब सीरीज का नाम भी Bandidos है। तो स्वागत करता हूं और चलिए अब स्टार्ट करते हैं इसकी कहानी। इस एपिसोड का नाम है the map और इस एपिसोड की स्टार्टिंग होती है एक बहुत बड़े होटल से जिसका नाम है the river hotel. और the river hotel इसलिए क्योंकि इसके होटल में स्विमिंग पूल ही स्विमिंग पूल, स्विमिंग पूल ही स्विमिंग पूल है। और फिर दिखाया जाता है कि विल्सन और मिगेल जो है वो आते हैं उसी होटल में। मिगेल जो है उस होटल में काम करता है और विल्सन जो है वो कैब चलाता है। और मिगेल विल्सन का भतीजा है और वो उसको चाचा कहता है। तब वो गाड़ी से उतर जाता है और कहता है कि कोई भी काम मिले चाचा तो मुझे बता देना, और वो घुस जाता है अपने होटल में काम करने के लिए। होटल में जब वो एंट्री करता है तब वो स्टाफ को गुड मॉर्निंग बोलता है और तभी वहां पे मुलाकात होती है लिली से। अब लिली जो है वो बैठी रहती है और उसके पास एक क्यूट सा पेट है जो कि बहुत पतलू है। अब लिली जो है वो लोगों को देख के पता लगा लेती है कि उसके पास कितना अमाउंट है, उसके पास कितना पैसा है। अब मिगेल और लिली जो है वो दोनों बातें करने लग जाते हैं। मिगेल बोलता है कि तुम कहो तो एक बढ़िया बकरा दिखाओ तुमको, और मिगेल जो है अपने पीछे एक आदमी को दिखाता है। वो कहता है देखो वो सूट वाला बंदा कैसा रहेगा तुम्हारे लिए। लेकिन लिली उसको देख के बोलती है कि ये सिंगल नहीं है, ये अपने हाथों में बार बार खुजली कर रहा है, लगता है इसने रिंग पहनी थी और इसी के साथ उसका जो सूट है वो घिसा हुआ है, तो वो एक सेल्समैन है। इसके बाद मिगेल जो है एक बॉय को दिखाता है जो कि बहुत ही हैंडसम होता है, लेकिन लिली बोलती है कि वो एक गे इंसान है और वो अपने पार्टनर के साथ खुश है, तुम बीच में टांग मत अड़ाओ और तुम्हारे से तो वो अच्छा ही है। लेकिन मिगेल बोलता है देखो हमारी जोड़ी भी अच्छी थी, हम मिलके चोरी करते थे। लिली बोलती है मैंने वो सब काम छोड़ दिए हैं, अब तुम अपना मुंह बंद रखो। तभी वहां आ जाता है लूकस। मिगेल बोलता है कि वो बच्चा कैसा रहेगा, लेकिन वो माइनर है, अभी अठारह साल का नहीं हुआ है, लेकिन तुम्हें देख के तो लगता है कि तुम लूकस को कच्चा चबा जाओगे। अब लिली बोलती है इसकी माँ और पापा इस होटल के मालिक है, लेकिन मिगेल बोलता है नहीं नहीं, इसकी माँ ने पूरा होटल कब्जा किया हुआ है और इसकी माँ ही ये होटल चलाती है। और जो लूकस है और मिगेल है, इन दोनों में बहुत बढ़िया दोस्ती है और मिगेल जो है वो लूकस का कजन है। लूकस मिगेल के पास आता है और वो इसे एक डिस्क देता है। इसके बाद लूकस जो है वो लिली को बोलता है तुम बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही हो, और लिली उस पे लाइन मारने लग जाती है। अब भाई कहानी शिफ्ट होती है एक मैक्सिकन बंदे पे जो कि बैठ के शराब पी रहा होता है और वहीं होता है हमारा मिगेल। अब वो जो मैक्सिकन बंदा है वो सोने और खजाने की बात कर रहा होता है एक इंसान की फोटो दिखा के। तभी मिगेल बोलता है कि तुम मेरे बिल्कुल पापा की तरह बोलते हो। वो इंसान बोलता है कि तुम इस आदमी को जानते हो, ये कहाँ है बताओ मुझे। मिगेल बोलता है ये तो शहर के बाहर है, ये मेरे पापा है। ये दोनों मिलकर बातें करने लग जाते हैं और सोने के बारे में बात करने लग जाते हैं। वो जो मैक्सिकन बनता है वो बोलता है तुम अस्तों के खजाने के बारे में जानते हो, सालों पुराने खजाने हैं और वो वहीं दफन है जहां पे उन्हें दफनाया गया था, आज तक उन्हें कोई बाहर नहीं निकाल पाया है और ये कहानी सच्ची है। अगर वो सोना मिल जाए बहुत ज्यादा ही लखपति हो जाएंगे, लखपति छोड़ो करोड़पति हो जाएंगे। और उस सोने में सबसे बेशकीमती है एक तेंदुआ, जिसके आंखों में हीरे हैं और वो एक मरे हुए राजा को वापस जिंदा कर सकता है। अगर वो तेंदुआ हमें मिल गया तो भाई साहब हम करोड़ों छोड़ो अरबों में खेलेंगे। इतना पैसा होगा कि हम सोच भी नहीं सकते हैं। और यही मिगेल सुन के पागल हो जाता है कि अगर ये सोना हम चुरा ले तो भाई इस दुनिया पे हम राज करेंगे। अब मिगेल जो है वो बोलता है कि मुझे नींद आ रही है, और फिर वो इंसान कहता है खजाना मिलने के बाद ये पूरा होटल मैं खरीद लूंगा और सबसे पहले तो इस पूल को हटाऊंगा क्योंकि ये पूल मुझे बहुत भद्दा लगता है। मिगेल जो है वो उसको अपने कमरे तक छोड़ के आता है। तभी वो आदमी कहता है कि मेरे पास एक मैप है। मिगेल पूछता है वो मैप कहाँ है। वो आदमी अपना शर्ट खोलता है और उसकी बॉडी पे वो मैप छपा हुआ होता है। इसके बाद मिगेल सोचता है कि वाह यार, ये मैप तो मैंने कहीं ना कहीं तो देखा है, और वो उस मैप को निहारने लग जाता है, उसकी साइन पहचानने लग जाता है, उसके सिग्नेचर पहचानने लग जाता है। वो इंसान कहता है तुम इसको पहचानते हो? मिगेल बोलता है हाँ। तो तुम मेरी मदद करोगे खजाना चुराने में? मिगेल बोलता है ठीक है मैं मदद तो कर दूंगा, लेकिन आधा हिस्सा मुझे भी चाहिए क्योंकि मैं भी तो इसका हकदार हूं ना भाई। इसके बाद मिगेल जो है उस कमरे से बाहर निकल आता है और वो सोचते सोचते जाता है और नशे में ही सो जाता है। सपने में वो देखता है कि वो जा रहा है खजाना ढूंढने, उसे दिख रही है एक सुंदर सोने से बनी हुई लड़की, और जैसे ही वो उस लड़की के पास जाने की कोशिश करता है एक बच्चा आता है और उसके मुंह पे पिचकारी मार के भाग जाता है और बुरा ना मानो होली कर देता है। मिगेल जब उठता है तो वो देखता है कि यार मैं ये कहां सोया हूं। वो स्विमिंग पूल में नहा के सीधा उस मैक्सिकन आदमी के पास जाता है और बोलता है कि जल्दी जल्दी उठ जाओ, हमें खजाना ढूंढने जाना है। लेकिन उस रूम में वो आदमी होता ही नहीं है। और फिर ये कहानी शिफ्ट हो जाती है मिगेल के फादर के ऊपर। मिगेल के जो फादर है वो हिस्टोरियन है और वो बड़ी बड़ी खोज कर चुके हैं और उनकी मैगजीन में फोटो भी छपी है। अब भैया मिगेल के जो पापा है उनकी याददाश्त कमजोर है, उन्हें भूलने की बीमारी है और उसी का इलाज करवा रहे हैं मिगेल। मिगेल अपने पापा के लिए जॉइंट लेके आते हैं। उन्हें जॉइंट पीना सख्त मना है, लेकिन फिर भी उनके लिए जॉइंट लेके आते हैं। उनके पापा जॉइंट पीते हैं और बोलते हैं ये बात अपनी माँ को मत बता देना। मिगेल बोलता है माँ को मरे हुए बीस साल हो गए, आपको कुछ याद तो है नहीं और आप बकवास ही किए जा रहे हो। चलिए तभी नर्स आ जाती है और नर्स बोलती है कि आप लोग स्मोकिंग नहीं कर सकते, आप ये दवाई लीजिए और इनको एक्सरसाइज कराइए। अब भाई मिगेल के जो पापा है वो बोलते हैं ये नर्स मेरे पे लट्टू है, तू अपनी माँ को मत बताना और हाँ मैं अभी भी जवान हूँ। तभी दिखाया जाता है एक बंदे को जिसका नाम आर्यल है और वो अपना खुद का म्यूजियम खोल रहा है और उस म्यूजियम में उसी खजाने का मैप है और वो मैप अब मिगेल देख लेता है कि ये आदमी कुछ ना कुछ तो करने वाला है। और फिर मिगेल के पापा बोलते हैं कि आर्यल जो है मेरा स्टूडेंट था, वो बहुत ज्यादा ब्रिलियंट था, उसको बोलना कभी वो मेरे घर पे आए और हम सब बैठ के पार्टी करेंगे। मिगेल बोल देता है हाँ हाँ ठीक है मैं बोल दूंगा। और फिर वो अपने फादर को एक्सरसाइज कराने लग जाता है। तभी उसके फादर बोलते हैं कि इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है और मैं जल्दी ही सब कुछ भूल जाऊंगा और मर जाऊंगा। तभी मिगेल बोलता है ऐसा कुछ नहीं होगा। और मिगेल जैसे ही बाहर जा रहा होता है देखता है कि नर्स आती है और बोलती है कि फीस नहीं सबमिट हुई है, अगर आप फीस सबमिट नहीं करवाएंगे तो हम आपके फादर को डिस्चार्ज दे देंगे और उनका इलाज जो है वो नहीं होगा। तभी कहानी शिफ्ट हो जाती है एक तहखाने में जहां मिगेल दो लोगों को लेके जा रहा होता है और वहां पे एक महिला जो है कुछ ना कुछ ढूंढ लेती है। मिगेल उस ढूंढे हुए आर्किटेक्चर को निकालता है बाहर और देखता है कि ये तो एक मूर्ति है और वो उन दोनों को बताता है कि ये बहुत बेशकीमती मूर्ति है, इसका कोई हिसाब ही नहीं है। अब वो दोनों लोग जो है वो बहुत ज्यादा पागल हो जाते हैं और कहते हैं कि हमें इसे खरीदना पड़ेगा। वो औरत कहती है इसे दस हजार डॉलर में हमारे नाम कर दो, लेकिन मिगेल बोलता है नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो फिर औरत कह रही है बारह हजार डॉलर ले लो, लेकिन वो फिर भी नहीं मानता है। फिर उसका पति कहता है कि ठीक है मैं पंद्रह हजार डॉलर दे रहा हूं और हमारा जो मिगेल है वो मान जाता है कि चलो मैं ठीक है इसे बेच दूंगा। तभी वहां पे एक बंदा आ जाता है और कहता है कि ये तो मैं फ्रॉड कर रहा है और वो मूर्ति तोड़ देता है। वो क्ले की मूर्ति बनी हुई होती है और मिगेल जो है उन दोनों को ठगने ही वाला होता है। तब तक वो बंदा आके उनका काम बिगाड़ देता है और अब वो लोग उसे मारने लग जाते हैं। तभी वहां पे विल्सन आ जाता है और विल्सन आके बचा के ले जाता है अपने भतीजे को और बोलता है कि तुझे पिटने देना चाहिए था, वरना मैं नहीं आता ना तो आज तेरा कचूमर बनाई देते वो लोग। विल्सन जो है उसके पास एक कार्ड है जो कि पुलिस वाले का है और वो झूठ मूठ का पुलिस वाला बन के लोगों को ठग लेता है। विल्सन और मिगेल जो है वो बातें करने लग जाते हैं कि हमारा काम भी नहीं चल रहा है और पापा का इलाज भी करवाना है और मेरे पास अब पैसे भी नहीं है, कोई बड़ा हाथ मारना पड़ेगा। और विल्सन कहता है मैंने ये सब काम छोड़ दिया है, मैं इज्जत का काम करता हूँ, कैब चलाता हूँ और अब मैं ये काम नहीं करूंगा। मिगेल बोलता है ये काम तो चलता है नहीं और तुम्हारे पास भी पैसे नहीं है। और इसके बाद मिगेल बोलता है कि वो बंदा पता नहीं कहाँ चला गया है, अगर वो मिल जाता तो वो मैप ढूंढ के मैं खजाने के पीछे चला जाता। और वो आरियल की फोटो पे कुछ ना कुछ बनाने लग जाता है। वो कहता है कि आरियल को, को अभी भी पापा याद करते हैं और पापा उसे भूल नहीं पाए हैं, इसकी तो मैं बैंड बजा दूंगा। और पता है ये इतना बड़ा हो गया है कि खुद का म्यूजियम भी खोल रहा है। अब भाई विल्सन बोलता है कि देख वो तेरी तरह है ना, बकवास नहीं करता, वो पढ़ लिख के बड़ा आदमी बन चुका है, तो म्यूजियम तो वो खोलेगा ही, वो कुछ भी खोल सकता है, तू क्यों टेंशन ले रहा है। तभी दिखाया जाता है कि कुछ लोग मछलियां पकड़ रहे हैं और वो उनको दिखती है एक लाश और वो पुलिस को बुला लेते हैं। वो लाश उसी मैक्सिकन बंदे की होती है और उसके जो पेट पे जो टैटू बना था वो किसी ने चमड़ी सहित ही उखाड़ लिया है। अब ये कहानी फिर से शुरू हो जाती है विल्सन और मिगेल के ऊपर। मिगेल बोलता है कि हमें वो मैप चुराना होगा और वो मैप है आरियल के म्यूजियम में। अब विल्सन कहता है कि तेरे पास वो मैप है नहीं तो छोड़, क्या ही बात कर रहा है। अब मिगेल बोलता है कि देख मैं इतना समझदार तो हुई, और मिगेल ने उस टैटू की फोटो खींच ली थी और वो दिखाता है विल्सन को कि देखो ये मैप असली है, क्योंकि विल्सन बोलता है कि वो मैप नकली भी तो हो सकता है, क्योंकि मेरे को तेरे पापा से एक बात पता चली है कि ये जो सारे मैप्स होते हैं वो सारे नकली होते हैं। लेकिन मिगेल कैसे ना कैसे करके बिलीव दिला देता है कि नहीं ये खजाने का मैप है, हो सकता है असली खजाना भी वही हो। विल्सन बोलता है ठीक है मैं ये काम करूंगा। और फिर मिगेल बोलता है लिली भी हमारे साथ है, लिली तुझे घास भी नहीं डालती है। और मिगेल चिढ़ जाता है, बोलता है नहीं नहीं मेरे को वो प्यार करती है और मैं भी उससे बहुत प्यार करता हूँ। तभी वो फोन में दिखाई रहा होता है एक चोर आती है और मिगेल का फोन लेके भागने लग जाती है। मिगेल उसके पीछे जाता है, दौड़ता है, लेकिन चोर तो और तेज दौड़ रही है। मिगेल उसके पीछे दौड़ रहा है लेकिन चोर और तेज दौड़ रही है। वो जो चोर है अपने कपड़े निकाल के फेंकने लग जाता है और दिखाया जाता है कि वो तो एक लड़की है। वो लड़की एक पूल के पास रुक जाती है। वो मिगेल को फोन फेंकने वाली होती है पानी में कि मिगेल बोलता है तुम मत फेंको मेरा फोन क्योंकि मेरे फोन में मेरे बीवी और बच्चों की फोटोज है। लेकिन चोर को कहां ही तरस आने वाला था। वो लड़की जो है फोन के साथ ही पानी में कूद जाती है और उसकी जो डाइव है बहुत ज्यादा ही खतरनाक होती है। यहाँ विल्सन सब कुछ चुपचाप देख रहा होता है और जहां पे वो लड़की तैर के निकल रही होती है वहीं पे विल्सन पहुंच जाता है और कहता है कि तुम्हारी डाइव अच्छी थी, मैं तुम्हें आठ नंबर दूंगा। लेकिन वो लड़की कहती है ओ दस नंबर का डाइव थी मेरी। इसके बाद मिगेल वहां पहुंच जाता है और कहता है मेरा फोन वापस दो।
और विल्सन जो है उसके पॉकेट से वो फोन निकाल के मिगेल को दे देता है। अब वो लड़की जो है वो कहती है तुम अपना मुंह बंद रखो, और वो अपना बैग लेके चली जाती है। अब ये कहानी फॉरेंसिक लैब में शिफ्ट होती है और दिखाया जाता है कि उसकी चमड़ी पूरी उधेड़ ली गई है। पुलिस वाली मैडम बोलती है कि हो सकता है लोगों ने इससे बहुत ज्यादा बदला निकाला हो तभी इसकी चमड़ी उधेड़ दी है, और इसका पता लगाओ कि ये कौन से होटल में रुका हुआ था, क्योंकि ये एक टूरिस्ट है और इसकी वॉच और कपड़ों से लग रहा है कि ये बहुत ज्यादा अमीर है। देखती है कि उसकी वॉच तो गायब ही है जो इंसान मरा था, और पुलिस वाले मैडम अपने ही सीनियर से पूछते हैं कि इसकी वॉच कहां गई। उसका सीनियर बोलता है देखो तुम बच्चों पे गुस्सा मत करो, और दो पुलिस वाले जो यंग है उसकी वॉच लेके चले जाते हैं। अब उस औरत को गुस्सा आ जाता है कि तुम पागल हो क्या, और वॉच कैसे दे सकते हो तुम किसी को, ये एक सबूत है। लेकिन भाई वो पुलिस वाला तो मानता ही नहीं है, वो कहता है तुम इतनी गर्मी मत दिखाओ। और फिर देखती है कि उसका एक ब्रेसलेट है और वो ब्रेसलेट रिवर होटल का था जो कि एक रूम की चाबी है। अब दिखाया जाता है लिली को। लिली जो है उसी होटल में आती है और वो देखती है कि एक बंदा है जिसके पास बहुत सारे पैसे हैं और वो लोगों को देख रही होती है। तभी वो एक बंदा चूज कर लेती है, उसे वो कमरे में ले जाती है और कमरे में ले जाके उसके साथ गुलू गुलू करने की कोशिश करती है। और जैसे ही वो गुलू गुलू करने जा रही होती है वो उस आदमी के आंख पे पट्टी बांध देती है और अपना कुत्ता उस पर छोड़ देती है। उस आदमी को लगता है कि जो लिली है वो उसके साथ गुलू गुलू कर रही है, लेकिन वो तो कुछ और ही कर रही होती है। वो उस आदमी का एटीएम कार्ड लेके फटाफट से अपने अकाउंट में सारे पैसे ट्रांसफर कर लेती है और वहां से निकल जाती है। तभी देखती है कि पुलिस वाले जो है वो आ जाते हैं और वो लिली को जेल में डाल देते हैं। जब वो लिली को जेल में डाल देते हैं तो लिली बोलती है कि मुझे एक फोन करने दो, मेरे पास इतने पैसे नहीं है जो मैं आपको दूं। और फिर ये कहानी शिफ्ट हो जाती है पुलिस वालों के ऊपर। पुलिस वाले जो है रिवर होटल में आते हैं और देखते हैं कि उसके रूम में कुछ ना कुछ सुराग तो मिलेगा ही। जो सीनियर पुलिस वाला है वो इस इंसान का पासपोर्ट देख रहा होता है और वहीं पे वो लड़की कहती है जाओ तुम ग्लव्स पहन के आओ क्योंकि तुमने ग्लव्स नहीं पहने और तुमने उसके पासपोर्ट पे फिंगरप्रिंट्स भी छोड़ दिए हैं। अब भाई ये कहानी वापस से शिफ्ट हो जाती है जेल में, जहां पे लिली छूट के आती है। और अब हमारा मिगेल जो है वो बोलता है लिली को कि तुम्हें वो मैप हमारे लिए चुराना है, लेकिन लिली जो है वो उसे इग्नोर मार के चली जाती है। मिगेल समझ जाता है कि ये अब जरूर मदद करेगी क्योंकि मैंने उसको जेल से छुड़वाया है और उसको जेल में डलवाने वाला भी मिगेल ही था ताकि लिली जो है वो उसकी साइड आ जाए। मिगेल जो है एक परफेक्ट प्लान बनाता है। वो लूकस को कहता है कि तुम जो है वो सिक्योरिटी सिस्टम हैक करके वीडियो की जगह एक फोटो लगा दोगे ताकि वो जो कैमरा है वो हिले ना। और लिली को बोलता है कि तुम सबसे पहले म्यूजियम में जाओगी, उस मैप का पता लगाओगी कि वो मैप कहां पे है और साथ साथ ये पता लगाओगे कि कैमरास कहां कहां है उस रूम में, और मैं जो है एसी डक्ट के जरिए जाऊंगा उस रूम में क्योंकि हम सबसे पहले तो एसी का तार काटेंगे और जो एरियल है वो नहीं चाहेगा कि उनके गेस्ट को गर्मी लगे और वो फटाफट से एसी ऑन करवाएगा। इसके लिए उसे बुलाने पड़ेंगे एसी वाले बंदे। और जैसे ही एसी वाले बंदे आएंगे लिली जो है बढ़िया से म्यूजियम स्टाफ बन के जाएगी गेट के सामने और उन एसी वाले बंदों को मना कर देगी। इसके बाद विल्सन और मिगेल को एंट्री मिल जाएगी उस म्यूजियम में। मिगेल जो है छत के जरिए जाएगा एसी डक्ट में और वो एसी डक्ट में जैसे ही जा रहा होता है, वो देखता है कि एसी का जो पार्ट है वो बंद हो गया है। एसी डक्ट के ज़रिए जैसे ही वो जा रहा होता है, उसकी जूते के जो डस्ट पार्टिकल्स है वो गिर जाते हैं एरियल के कंधे के ऊपर, लेकिन एरियल जो है इतना ध्यान नहीं देता है। तभी वो रास्ता भटक जाता है और एसी डक्ट का जो रास्ता है वो बंद हो जाता है। अब भाई लूकस कहता है कि ये डक्ट तो नकली है, इसका मैप तो मैच ही नहीं कर रहा है। अब भाई लिली एक कॉइन टॉस करती है और कहती है कि तुम राइट साइड जाओ, राइट साइड जाओगे तो पक्का तुम्हें रूम मिल जाएगा। मिगेल को वो रूम मिल जाता है, वो उस रूम में एंटर होता है और वो मैप खोलता है और सारी फ़ोटोज़ ले लेता है उस मैप की जो उसे चाहिए होती है और फटाफट से वो उसे बंद कर देता है। और जैसे ही वो बाहर जाने वाला होता है, क्योंकि उसका प्लान ये होता है कि मैं फ़ोटो खींच के उसी भीड़ में शामिल हो जाऊँगा जिस भीड़ में लोग आए हुए हैं उस म्यूज़ियम में। जैसे ही वो बाहर जा रहा होता है, अलार्म बज जाता है और वो गेट बंद हो जाते हैं। इसके बाद ये जो एपिसोड है the map, वही खत्म हो जाता है। तो क्या लगता है पहले ही एपिसोड में हमारा हीरो मिगेल जो है वो पकड़ा जाएगा या नहीं पकड़ा जाएगा, ये तो सेकंड एपिसोड में पता चलेगा। लेकिन वो कहते हैं ना, चोरों से शातिर भी पुलिस वाले होते हैं, तो पुलिस वाले धोएँगे ज़रूर मिगेल को, ऐसा मुझे लगता है। लेकिन अगर सेकंड एपिसोड देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, वीडियो को लाइक करना पड़ेगा और बेल आइकन दबाना पड़ेगा यारो। तब तक के लिए मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye, see you.